Hello friends, welcome to the study with Mayank. मैं हूं आपका Mayank. हम लोगों की यहाँ पर क्लास सेवन्थ की old NCERT world geography चल रही है। आज आपका इसी क्रम में चैप्टर नंबर सेवन है। यहाँ पर हम लोग उत्तर अमेरिका संसाधन और उनका उपयोग अध्याय को पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। देखते हैं मैं क्या क्या डिस्कस करना है यहाँ पर। जैसा कि हम लोग पिछले अध्याय में पढ़ चुके हैं, उत्तर अमेरिका महाद्वीप क्षेत्रफल के मामले में संसार का तीसरा बड़ा महाद्वीप है। उत्तर अमेरिका का जो क्षेत्रफल है संसार के कुल क्षेत्रफल का यह सोलह फीसद है। देखिए, उत्तर अमेरिका महाद्वीप जो है अन्य महाद्वीपों की तुलना में अधिक संपन्न और औद्योगिक रूप से अधिक विकसित महाद्वीप है। इसके अधिक संपन्न और औद्योगिक विकास के यहाँ के कुछ कारण बताए गए हैं। तो पहला कारण यहाँ पे बताया गया है विशाल प्राकृतिक संसाधन। देखिए, उत्तरी अमेरिका महाद्वीप के पास अधिक मात्रा में खनिज और प्राकृतिक संसाधन मौजूद हैं, जिनका उपयोग यहाँ के देशों ने भरपूर मात्रा में किया है। उच्च स्तर की प्रौद्योगिकी का उपयोग, जैसा कि आप लोग जानते हैं उत्तर अमेरिका महाद्वीप का सबसे बड़ा देश यूएसए है, इसके बाद कनाडा आ जाता है। तो यूएसए और कनाडा जैसे देशों के पास हाईटेक टेक्नोलॉजी है, तो इन देशों ने हाईटेक टेक्नोलॉजी के दम पर पूरी दुनिया में अपनी पहचान बनाई है। तथा बहुत अच्छी तरह से प्रशिक्षित कुशल श्रमिक। देखिए, किसी भी देश का जो वर्कफोर्स होता है, अगर वहाँ के वर्कफोर्स को ट्रेनिंग मिल जाए, अच्छी शिक्षा मिल जाए, तो वो वहाँ के संसाधनों का सुव्यवस्थित ढंग से उपयोग कर पाता है। तो यही कारण है कि यहाँ का जो भी देश हैं, यूएसए हुए, कनाडा हुए, यहाँ के वर्कफोर्स को बहुत ज़्यादा ट्रेंड किया गया है, यहाँ पर हाईटेक टेक्नोलॉजी है और यहाँ पर प्राकृतिक संसाधन है, तो तीनों ही चीज़ें फेवरेबल हैं। इस वजह से ये देश काफ़ी ज़्यादा उन्नति कर पाए हैं और यही कारण है कि ये जो महाद्वीप है, इन देशों की वजह से ये महाद्वीप भी काफ़ी ज़्यादा प्रगतिशील हो पाया है। अब है भूमि संसाधन। तो यहाँ बताया गया है कि उत्तर अमेरिका में कुल क्षेत्रफल के लगभग दसवें भाग पर ही खेती की जाती है। देखिए, जैसा कि हम पिछले अध्याय में पढ़ चुके हैं, हमने उत्तर अमेरिका की भूमि को चार भौतिक भागों में डिवाइड किया था, जिसमें एक भाग जो था पश्चिमी कॉर्डिलेरा रीजन था, एक भाग यहाँ पर कैनेडियन शील्ड वाला था, तीसरा भाग यहाँ पर जो है अपलेशियन पर्वत वाला था और चौथा भाग जो था मध्यवर्ती निम्न भूमि वाला था। तो जैसा कि हम लोग जानते हैं, पश्चिमी कॉर्डिलेरा वाला जो रीजन है ये पूरी तरह से पर्वतीय रीजन है। कैनेडियन शील्ड की बात करें तो कैनेडियन शील्ड का अधिकांश भाग जो है आर्कटिक पर्वत में पड़ता है और आर्कटिक पर्वत में पड़ने की वजह से ये भाग जो है बर्फ से ढका हुआ है, बर्फ से जमा हुआ है। केवल कुछ दक्षिणी हिस्सा जो है यहीं पर खेती की जाती है, बाद बाकी हिस्से में पूरी तरह से बर्फ जमी हुई है। यहाँ पे अपलेशियन भूमि की बात करें, अपलेशियन पर्वतों की बात करें तो यहाँ भी पर्वत हैं, तो यहाँ पर भी खेती संभव नहीं है। जो कुछ भी खेती होती है वो मध्यवर्ती निम्न भूमि में होती है, क्योंकि ये जो मध्यवर्ती निम्न भूमि वाला क्षेत्र है ये प्रेरीज के मैदान वाला क्षेत्र है और यहीं पर अधिकांश खेती होती है। इसी वजह से यहाँ बताया गया है कि उत्तर अमेरिका में कुल क्षेत्रफल के लगभग दसवें भाग पर ही खेती की जाती है। उत्तर अमेरिका में मुख्यतः विस्तृत खेती की जाती है। यहाँ के खेतों का आकार बहुत बड़ा होता है।
देखिए, हमारे यहाँ के खेतों की तुलना में, यानी भारत के खेतों की तुलना में, जैसे भारत में एक बीघा, दो बीघा, तीन बीघा या एक एकड़ या दो एकड़ तक के छोटे छोटे खेत होते हैं, वैसा यहाँ पर नहीं होता है। यहाँ पर जो खेत होते हैं वो सौ सौ एकड़, दो दो सौ एकड़, हज़ार हज़ार एकड़, कई कई हज़ार एकड़ के यहाँ पे खेत होते हैं, जिन पर जो है किसान मजदूरों की मदद से नहीं बल्कि मशीनों की मदद से वैज्ञानिक पद्धति से खेती करते हैं। यानी यहाँ पे बताया गया कि यहाँ के किसान वैज्ञानिक ढंग से खेती करते हैं। इसमें गहन कृषि की तुलना में प्रति इकाई भूमि की उपज कम होती है। देखिए, यहाँ पे गहन कृषि शब्द आया है, तो गहन कृषि का मतलब आप लोग जानते ही होंगे, यानी कि ऐसी भूमि जहाँ पर लोग तो ज़्यादा हों लेकिन भूमि कम हो, तो क्या होगा, भूमि पर दबाव पड़ेगा। भूमि पर दबाव पड़ने की वजह से क्या होगा, जो जनसंख्या होगी वो कोशिश करेगी कि इस भूमि से अधिकतम फसल उत्पादन किया जाए। तो गहन कृषि जो है खास करके आपके दक्षिण पूर्व एशिया देशों में, दक्षिण एशियाई देशों में की जाती है। यानी हमारे भारत जैसे देश हुए, दक्षिण पूर्व एशियाई देश हुए, इंडोनेशिया, मलेशिया वगैरह, तो यहाँ पर जो है गहन कृषि का चलन है। यहाँ पर जो है कम से कम भूमि से अधिक से अधिक उत्पादन लिया जाता है। जबकि अमेरिका में ऐसा नहीं है। यहाँ पर दक्षिण पूर्व एशिया, दक्षिण एशिया के देशों की तुलना में अधिक भूमि है, तो यहाँ के किसानों के पास ज़्यादा भूमि के टुकड़े हैं, तो वो क्या कोशिश करते हैं कि यहाँ पर जो भी खेती करें वो वैज्ञानिक पद्धति से करें और जो भी उत्पादन हो वो बड़ी स्केल पर हो। तो यहाँ के किसान जो है वैज्ञानिक ढंग से खेती करते हैं। इसमें जो है गहन कृषि की तुलना में प्रति इकाई भूमि की उपज तो कम होती है, फिर भी उत्पादन इतना अधिक होता है कि ये लोग अपनी नीड तो पूरी कर ही लेते हैं और बचा हुआ जो अनाज होता है उसको बाहर एक्सपोर्ट कर पाते हैं, निर्यात कर पाते हैं, उससे अच्छा खासा मुनाफा भी कमाते हैं। परंतु कृषि के अंतर्गत बहुत बड़ा क्षेत्र होने से कुल उपज उपज जो है काफ़ी होती है और अधिकतर कृषि का जो कार्य है ये मशीनों के द्वारा किया जाता है। यहाँ की फसलें बताई गई हैं, मक्का, गेहूं और जौ उत्तर अमेरिका की जो प्रमुख खाद्यान्न फसलें हैं। कपास, तंबाकू, सोयाबीन और अलसी यहाँ की अन्य प्रमुख फसलें हैं। संसार में मक्का उत्पादन की दृष्टि से बताया गया है कि संसार में मक्का उत्पादन में जो उत्तर अमेरिका है यह अग्रणी है। यहाँ मक्का को जो है कॉर्न कहा जाता है, कॉर्न लिखा हुआ है, ये कॉर्न बोलते हैं, इसके कॉर्न कहा जाता है। देखिए, मक्के के पौधे का जो मूल स्थान है ये संभवतः दक्षिणी मैक्सिको है, ये वाला रीजन है, ठीक है। दक्षिणी मैक्सिको वाला जो रीजन है ये मक्के मक्के का जो पौधा है उसका मूल स्थान माना जाता है और आज भी मैक्सिको की प्रमुख फसल और भोजन मक्का ही है। लेकिन यूएसए में इसका उपयोग जो है मुख्य रूप से सूअरों और पशुओं के खिलाने के लिए किया जाता है। यानी कि जैसा कि आप लोग जानते हैं यूएसए जो है मीट इंडस्ट्री में काफ़ी ज़्यादा योगदान देता है, दुनिया में बहुत बड़ा मीट प्रोड्यूसर भी है यूएसए। तो यूएसए में क्या है, मक्के का उपयोग जो है सुअर वगैरह जो है, पशु वगैरह हैं, उनको चारे के रूप में वहाँ पर मक्का दी जाती है ताकि उनका शरीर जल्दी से ग्रो हो सके। गेहूं का उत्पादन बताया गया है। गेहूं का उत्पादन कनाडा और संयुक्त राज्य अमेरिका के जो प्रेरी क्षेत्र हैं, प्रेरी घास भूमियाँ हैं, वहाँ पर इसका उत्पादन होता है। उत्तर अमेरिका जो है विश्व के गेहूं उत्पादन का तीसरा भाग पैदा करता है। यानी उत्तर अमेरिका महाद्वीप जो है विश्व में जो भी गेहूं का उत्पादन हो रहा है उसका तीसरा भाग अकेले उत्तर अमेरिका से आता है।
कपास और तंबाकू जो है मुख्य रूप से मिसिसिपी द्रोणी के दक्षिणी भागों में पैदा की जाती हैं। देखिए ये मिसिसिपी और इसकी सहायक नदी मिसौरी है, इसकी द्रोणी है, तो इसके दक्षिणी भागों में इस साइड में ये पैदा की जाती हैं। उत्तर अमेरिका में संयुक्त राज्य तथा मैक्सिको कपास के दो प्रमुख उत्पादक देश हैं। जैसा कि आप लोग जानते हैं कपास के लिए खुला आकाश होना चाहिए, यानी कि आकाश में बादल वगैरह नहीं होने चाहिए। इसके अलावा गर्मी होनी चाहिए, प्रॉपर जो है बारिश भी होनी चाहिए और वर्षा रहित मौसम ज़्यादा होना चाहिए। तो यहाँ पर जो दक्षिणी वाला पार्ट है, चूंकि यहाँ पर ये कर्क रेखा के नज़दीक पड़ता है, कर्क रेखा के नज़दीक पड़ने की वजह से यहाँ पे अच्छी खासी धूप मिलती है, तो ये जो दक्षिणी वाला पार्ट है कपास के लिए अनुकूल है। मैक्सिको की खाड़ी के तट के साथ साथ चावल और गन्ने की खेती भी की जाती है। देखिए गल्फ ऑफ मैक्सिको के साथ, ये गल्फ ऑफ मैक्सिको है, मैक्सिको की खाड़ी है, तो इसके साथ चावल और गन्ने की खेती भी की जाती है। मध्य की उष्णकटिबंधीय निम्न भूमियाँ केले और गन्ने की खेती के लिए प्रसिद्ध हैं। देखिए मध्य की निम्न भूमियाँ यानी ये वाली पार्ट हो रही है, मध्य अमेरिका की पार्ट हो रही है, इस वाले पार्ट की बात हो रही है। तो मध्य की उष्णकटिबंधीय निम्न भूमियाँ जो हैं यहाँ पर केले और गन्ने की खेती के लिए प्रसिद्ध हैं। गन्ने की खेती के लिए पश्चिमी द्वीप समूह या वेस्ट इंडीज प्रसिद्ध है, यानी जो कैरिबियन द्वीप समूह जो है वेस्ट इंडीज जिन्हें बोला जाता है, तो ये गन्ने की खेती के लिए काफ़ी ज़्यादा फेमस है। आगे यहाँ बताया गया है संयुक्त राज्य अमेरिका का कुल कृषि उत्पादन कनाडा या मैक्सिको के उत्पादन से अधिक है। जैसा कि मैंने अभी आपको स्पष्ट कर दिया, उत्तर अमेरिका महाद्वीप में सबसे बड़ा देश यूएसए है, तो यूएसए के पास कृषि भूमि भी ज़्यादा है, तो इस वजह से यूएसए का जो कुल कृषि उत्पादन है ये कनाडा और मैक्सिको के उत्पादन से अधिक है। उत्तर अमेरिका के आंतरिक भाग में स्थित प्रेरी की विस्तृत घास भूमियाँ और पर्वतीय चरागाहों पर बड़ी संख्या में गाय, बैल, भेड़, घोड़े ये पाले जाते हैं। देखिए दुधारू जो पशु हैं, दुधारू पशुओं को अधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में पाला जाता है, यानी दुधारू पशु जो है जो प्रेरी के मैदान है जहाँ पर अधिक वर्षा होती है वहाँ पर इन्हें पाला जाता है। और जिन पशुओं से मांस प्राप्त किया जाता है उन्हें अपेक्षाकृत शुष्क शुष्क प्रदेश जो हैं, यानी कि जो पहाड़ी इलाके हैं जहाँ पर शुष्क रीजन है, जो पठार वगैरह वाले रीजन है, वहाँ पर जहाँ जिन उन पशुओं को पाला जाता है जिनसे मांस प्राप्त किया जाता है। आगे यहाँ पे बताया गया है कि उत्तर अमेरिका संसार में गाय के दूध के कुल उत्पादन का लगभग एक चौथाई भाग उत्पन्न करता है, यानी कि जितना भी गाय के दूध का उत्पादन होता है उसका अकेले अकेले एक चौथाई पार्ट जो है यहाँ पर उत्तर अमेरिका जो है संसार में प्रोड्यूस करता है। यानी गाय के दूध के उत्पादन के मामले में उत्तर अमेरिका जो है संसार में पहले स्थान पर आता है। मांस उत्पादन में संयुक्त राज्य अमेरिका विश्व में दूसरे स्थान पर है। देखिए मीट एक्सपोर्टर में यानी मांस के उत्पादन करने में, मांस का उत्पादन करने में जो संयुक्त राज्य अमेरिका है चाइना के बाद दूसरे स्थान पर आता है। आगे यहाँ पर वन संपदा के बारे में बताया गया है, यहाँ के वनों के बारे में बताया गया है। देखिए मैंने यहाँ पर इमेज लगाया हुआ है और ये इमेज आपकी पुस्तक का ही है। तो देखिए जैसा कि आप लोग जानते हैं कि यहाँ पर वन संपदा भी अच्छी खासी है, तो यहाँ प्रमुख रूप से तीन प्रकार के वन पाए जाते हैं, शंकुधारी वन, मिश्रित वन और उष्णकटिबंधीय वर्षा वन। तो सबसे पहले बात करते हैं शंकुधारी वनों की। शंकुधारी वन कहाँ पाए जाते हैं? तो शंकुधारी वन जो वन है ये कनाडा के अधिकांश क्षेत्रों में संयुक्त राज्य के उत्तरी भागों और पश्चिमी कॉर्डिलेरा पर फैले हुए हैं, यानी पश्चिमी कॉर्डिलेरा वाला जो पहाड़ी रीजन है इस पर, ठीक है, और जो ये कनाडा वाला रीजन है ये, और उत्तर अमेरिका यानी कि संयुक्त राज्य अमेरिका के जो उत्तरी पार्ट है यहाँ वाले पार्ट में जो है शंकुधारी वन देखने को मिलते हैं।
चीड़, फर और बालसम यहाँ के प्रमुख वृक्ष हैं। ये वन जो है मुलायम लकड़ी के बहुत बड़े स्रोत हैं। देखिए, सफ़ेद चीड़ का प्रयोग जो है कागज़ की लुगदी बनाने के लिए किया जाता है और इसकी लुगदी से जो है सस्ते किस्म का पेपर तैयार किया जाता है, जिसका उपयोग अखबार की प्रिंटिंग के लिए होता है, न्यूज़पेपर की प्रिंटिंग के लिए होता है। कागज़ और लुगदी इस क्षेत्र के महत्वपूर्ण वन उत्पाद हैं। इसके बाद आ जाते हैं आपके पर्णपाती वन। तो शीतोष्णकटिबंधीय प्रदेश के दक्षिणी भागों में पर्णपाती वृक्षों के साथ साथ शंकुधारी वृक्ष भी मिलते हैं। यानी कहीं कहीं पर जो है ऊपर की साइड में शीतोष्णकटिबंधीय प्रदेश एंड होता है, वहाँ उसके बाद जो है पर्णपाती वन स्टार्ट हो जाते हैं। हालांकि ऊपर की तरफ उत्तर की साइड में यहाँ पर पर्णपाती के साथ साथ कहीं कहीं पर शंकुधारी वृक्ष भी देखने को मिलते हैं। पर्णपाती वृक्षों की जो पत्तियाँ होती हैं ये चौड़ी होती हैं, जिन्हें ये वर्ष में एक बार गिरा देते हैं। मैपिल, बौज और बीच जो हैं इसी प्रकार के वृक्ष हैं। इस तरह के वन जो है संयुक्त राज्य अमेरिका के पूर्वी भागों में पाए जाते हैं, यानी इस साइड में पर्णपाती वन पाए जाते हैं। यहाँ पर जो मैपिल वृक्ष है, मैपिल वृक्ष का जो रस होता है वो मीठा होता है और मैपिल वृक्ष के रस से चीनी बनाई जाती है। इसके बाद आते हैं उष्णकटिबंधीय वर्षा वन। तो देखिए, उष्णकटिबंधीय वर्षा वन जो है दक्षिण मैक्सिको यानी इस वाले रीजन में और मध्य अमेरिका के देशों में पाए जाते हैं। चूंकि यहाँ से कर्क रेखा जा रही है तो इस रीजन में उष्णकटिबंधीय वर्षा वन पाए जाते हैं। इन वनों से अच्छे किस्म की कठोर लकड़ी मिलती है। महोगनी और लॉकवुड जो हैं इन वनों के मुख्य वृक्ष हैं। देखिए, एक बात यहाँ पर नोटिस करने की है, हमेशा आपको एक बात याद रखनी है कि वन हम कौन से पढ़ रहे हैं। जैसे उष्णकटिबंधीय वर्षा वन पढ़ रहे हैं तो हमें ये भी पता होना चाहिए उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों में कौन कौन से पेड़ होते हैं। महोगनी और लॉकवुड जैसे पेड़ जो है उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों के हैं। पर्णपाती वनों की बात करें तो पर्णपाती में मैपिल, बाज और बीच आ जाएंगे। तो कभी भी इन चीज़ों में कंफ्यूजन नहीं होना है। कई बार यूपीएससी में इन पेड़ों को लेकर भी नाम दिए जाते हैं और कई बार क्या होता है अभ्यर्थियों को पता ही नहीं होता है कि कौन सा पेड़ किस प्रकार के वनों का है, तो वो लोग कंफ्यूजन में गलत आंसर टिक कर देते हैं। तो आपको ये याद रखना है कि कौन से वन आप पढ़ रहे हैं, उन वनों के आपको दो चार वृक्ष पता होना चाहिए। अब यहाँ के खनिज और शक्ति संसाधनों की बात की गई है। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि यहाँ पर प्रचुर मात्रा में प्राकृतिक संसाधन मौजूद हैं। तो उत्तर अमेरिका संसार में पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, निकल, जस्ता, एस्बेस्टस, सोना, चांदी, तांबा और लौह अयस्क का ये प्रमुख उत्पादक है। कनेडियन शील्ड की बात करें, यानी ये वाला जो रीजन है कनेडियन शील्ड वाला, कनेडियन शील्ड संसार में खनिजों का सबसे अधिक, सबसे बड़ा भंडार है। यहाँ से निकल, लौह अयस्क, सोना, प्लेटिनम और तांबे के निक्षेप यहाँ पर कनेडियन शील्ड में पाए जाते हैं। जो सुपीरियर झील है, सुपीरियर झील यहाँ इस साइड में पड़ती है। सुपीरियर झील का क्षेत्र उत्तर अमेरिका में उत्तम कोटि के लौह अयस्क का अग्रणी उत्पादक है। यानी सुपीरियर लेक वाला जो रीजन है ये उत्तर अमेरिका में क्या है, उत्तम कोटि के लौह अयस्क के अग्रणी उत्पादक है। सोना मुख्यतः जो है ऑन्टारियो में निकाला जाता है। देखिए ऑन्टारियो जो है यहाँ पर एक प्रांत का नाम है, ये कनाडा का प्रांत है, ये आप देख पा रहे होंगे, मैं जूम कर दे रहा हूँ। ऑन्टारियो जो है कनाडा का प्रांत है। देखिए आप जूम करके मैं दिखा दे रहा हूँ, ये आप देख पा रहे हैं, ये ऑन्टारियो प्रांत है, ये प्रांत की बात हो रही है। तो ऑन्टारियो कनाडा का प्रांत है, तो ये प्रांत जो है यहाँ से सोना निकाला जाता है, यानी यहाँ पर संसार की सोने की सबसे बड़ी खान भी यहाँ पर है।
अपलेशियन उच्च भूमियाँ, यानी इस साइड की बात हो रही है अपलेशियन पर्वतों की, तो अपलेशियन उच्च भूमियाँ एंथ्रासाइट तथा उत्तम कोटि के बिटुमिनस कोयले के लिए प्रसिद्ध हैं। यानी यहाँ पर अपलेशियन उच्च भूमियों से एंथ्रासाइट और उत्तम कोटि का बिटुमिनस कोयला यहाँ से निकाला जाता है। संसार में मुलायम कोयले के कोयले के सबसे बड़े क्षेत्र जो हैं यहीं पर स्थित हैं। यानी संसार में जो मुलायम कोयला है इसके सबसे बड़े क्षेत्र अपलेशियन उच्च भूमियों में ही है। इस क्षेत्र में उद्योगों के विकास में इसकी इसका बड़ा भारी योगदान है। क्योंकि जो हैवी इंडस्ट्री है, इस्पात हुआ, लोहा उद्योग हुआ, इस पर इंडस्ट्री हुआ, ये पूरी तरह से कोयले पर निर्भर होता है। तो कोयला जब यहाँ पर उपलब्ध है, इसी वजह से यहाँ पर हैवी इंडस्ट्री की आधारशिला रखी गई है। तो यहाँ पर बड़ी मात्रा में भारी उद्योग धंधे स्थापित किए गए हैं। संयुक्त राज्य में तेल का पहला कुआं पश्चिमी पेनिसिल्वेनिया में अठारह सौ उनसठ में खोदा था। देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है कि संयुक्त राज्य में तेल का पहला कुआं कहाँ पर खोदा गया था। ये पेनिसिल्वेनिया में सन अठारह सौ उनसठ में खोदा गया था। मैक्सिको की खाड़ी तथा अटलांटिक महासागर के तटीय मैदानों में संसार का अधिकतम पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस निकाला जाता है। देखिए ये रही मैक्सिको की खाड़ी और ये रहा आपका जो आपका अटलांटिक महासागर वाला रीजन, ये वाला रीजन रहा। तो यहाँ से अधिकांश जो है पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस यहाँ से निकाला जाता है। संयुक्त राज्य जो है, इन संयुक्त राज्य का मतलब जब जब आए तो संयुक्त राज्य का मतलब है संयुक्त राज्य अमेरिका। संयुक्त राज्य अमेरिका संसार में प्राकृतिक गैस का सबसे बड़ा उत्पादक है। इसके अलावा संयुक्त राज्य अमेरिका से गंधक, फॉस्फेट और पोटाश भी पाए जाते हैं, जिनका उपयोग रासायनिक उर्वरक बनाने में किया जाता है। अब पश्चिमी कॉर्डिलेरा की बात हो रही है, यानी इस वाले रीजन की बात हो रही है। पश्चिमी कॉर्डिलेरा में तांबे के विशाल भंडार हैं। यहाँ पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, कोयले और फॉस्फेट के निक्षेप भी यहाँ पर पाए जाते हैं। संसार के सीसे और जस्ते के बड़े निक्षेप ब्रिटिश कोलंबिया में हैं। देखिए ब्रिटिश कोलंबिया जो है ये कनाडा का एक प्रांत है। यहाँ पे मैं गोले में हाईलाइट कर दे रहा हूँ, जूम करके मैं दिखा दे रहा हूँ, तो देख पा रहे होंगे ये ब्रिटिश कोलंबिया रहा, जो कि पश्चिमी कॉर्डिलेरा में ही पड़ता है। तो ब्रिटिश कोलंबिया जो है कनाडा का एक प्रांत है जो कि पश्चिमी कॉर्डिलेरा रीजन में ही ये पड़ता है। तो संसार के सीसे और जस्ते के बड़े निक्षेप जो हैं ब्रिटिश कोलंबिया में है और इस क्षेत्र में चांदी भी विपुल विपुल मात्रा में, अच्छी खासी मात्रा में चांदी के भंडार भी यहाँ पाए जाते हैं। मैक्सिको की बात करें तो मैक्सिको अनेक वर्षों से संसार में चांदी का अग्रणी उत्पादक देश बना हुआ है। यानी मैक्सिको से भी अच्छी खासी मात्रा में चांदी निष्कर्षित की जाती, चांदी निकाली जाती है। सेंट लॉरेंस नदी अपलेशियन क्षेत्र तथा टेनेसी, कोलोराडो और कोलंबिया नदियों की घाटियों में जल विद्युत के विकास के लिए आदर्श स्थल हैं। यानी कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि यहाँ पर जल विद्युत का भी विकास काफ़ी ज़्यादा हुआ है। तो नदियों के नाम बताए गए हैं, ये जो नदियाँ दी हुई हैं इन नदियों पर जल विद्युत संयंत्र स्थापित किए गए हैं। अब यहाँ के मत्स्य संसाधनों की बात होगी, मछली संसाधनों की। जैसा कि आप यहाँ पर मैप में देख पा रहे हैं, उत्तर अमेरिका महाद्वीप के पास एक विशाल तट है। तो विशाल तट होने की वजह से इसे जो है मत्स्य संसाधनों का भी भरपूर लाभ मिलता है। तो महाद्वीप के उत्तर पूर्वी तट के आसपास, यानी ये वाला जो रीजन हो रहा है उत्तर पूर्वी तट, इस वाले रीजन की बात हो रही है।
महाद्वीप के उत्तर पूर्वी तट के आसपास छिछला सागर है, जिसमें मछलियां प्रचुर मात्रा में पाई जाती हैं। यानी यहाँ पर ये ऊपर उत्तर पूर्वी भाग में आप देख पा रहे होंगे छिछला सागर है, जहाँ पर मछलियां जो हैं अच्छी खासी प्रचुर मात्रा में पाई जाती हैं। देखिए इस प्रकार के छिछले सागरों के विस्तृत तटीय क्षेत्र जो होते हैं, जहाँ पर मछलियां अधिक मात्रा में पाई जाती हैं, उन्हें मत्स्य बैंक या फिर मत्स्य ग्रहण क्षेत्र कहा जाता है। तो न्यू फाउंडलैंड के तट के निकट ग्रैंड बैंक का मत्स्य ग्रहण क्षेत्र संसार भर में प्रसिद्ध है। देखिए मैं जूम करके दिखा दे रहा हूँ, ये रहा न्यू फाउंडलैंड, ये रहा न्यू फाउंडलैंड, इसके निकट ही है ग्रैंड बैंक। तो ये ग्रैंड बैंक जो है मत्स्य ग्रहण क्षेत्र के लिए संसार भर में प्रसिद्ध है, क्योंकि यहाँ पर एक गर्म और एक ठंडी धारा आकर मिलती है। तो गर्म और ठंडी धारा मिलने की वजह से यहाँ पर प्लैंकटन का बहुत ज़्यादा विकास होता है, यानी प्लवकों का बहुत ज़्यादा विकास होता है। और जैसा कि हम पढ़ चुके हैं, प्लवक जो है मछलियों का भोजन होता है, तो इस वजह से यहाँ पर भरपूर मात्रा में मछलियाँ पकड़ी जाती हैं। प्रशांत महासागर के तट तट पर टूना और सालमन नाम की मछलियाँ पकड़ी जाती हैं। ये प्रशांत महासागर का तट है, ये वाला जो तट है, इसके तट पर टूना मछली और सालमन नाम की जो मछलियाँ हैं ये पकड़ी जाती हैं और पकड़ कर ये लोग अपना भी उसका उपभोग करते हैं और बाहर भी इसका निर्यात करते हैं। पॉपुलेशन की बात करें, जनसंख्या की बात करें तो उत्तर अमेरिका की बात करें, उत्तर अमेरिका की जनसंख्या में यहाँ के मूल निवासी और बड़ी संख्या में संसार के विभिन्न भागों से आकर बसे लोग यहाँ पर हैं, जिन्हें प्रवासी कहा जाता है। यानी कहने का मतलब यह है, वर्तमान में स्थिति उत्तर अमेरिका की ये है कि यहाँ पर यहाँ के मूल निवासियों की संख्या अत्यंत कम रह गई है, सब प्रवासियों की संख्या यहाँ पर लगातार बढ़ती जा रही है। जैसे यहाँ पे मैप भी दिया गया है कि किस साइड से कौन से लोग आए हैं, यहाँ पे दिखाया गया है कि जो उत्तर पश्चिमी रीजन है यहाँ से रूसी अन्वेषक आए हैं। इस साइड से आप देख पा रहे हैं उत्तर पूर्वी रीजन से ब्रिटिश अन्वेषक आए हैं, रास्ते की खोज में आए हैं ये, ठीक है, ब्रिटिश समुद्र व्यापारी दिखाए गए हैं। तो ऐसे करके यहाँ पे बताया गया कौन से रीजन से कौन कौन से आए, स्पेनी अन्वेषक यहाँ पर आए हैं, फ्रेंच अन्वेषक हैं, ठीक है। तो इन लोगों ने अपने अपने क्षेत्र यहाँ पर स्थापित किए, अपने अपने क्षेत्र यहाँ पर बसाए हैं। तो सबसे पहले प्रवासी जो है पश्चिमी यूरोप के स्पेन, पुर्तगाल, फ्रांस, नीदरलैंड और ब्रिटिश द्वीप समूह से आए थे। यानी कहने का मतलब ये था कि सबसे पहले जो प्रवासी लोग हैं वो खास करके यूरोपीय रीजन से यहाँ पर आए थे और उन्होंने ही सबसे पहले यहाँ पर जो आधुनिक बसावट है वो स्टार्ट की थी। उत्तर अमेरिका जनसंख्या की दृष्टि से चौथा बड़ा महाद्वीप है। अगर जनसंख्या के आधार पर देखें तो जनसंख्या के आधार पर उत्तर अमेरिका महाद्वीप जो है संसार का चौथा बड़ा महाद्वीप है। उत्तर अमेरिका में संसार की कुल जनसंख्या का साढ़े सात फीसद भाग रहता है। इस जनसंख्या का लगभग आधे से अधिक भाग जो है अकेले संयुक्त राज्य अमेरिका में, यानी संयुक्त राज्य अमेरिका वाले प्रांत में आधे से अधिक भाग यहाँ पर रहता है। संयुक्त राज्य की कुल जनसंख्या जो है तैंतीस करोड़ निन्यानवे लाख है। यानी कहने का मतलब यह है कि यूएसए की जो जनसंख्या है लगभग चौंतीस करोड़ के समथिंग है। वहीं मैक्सिको की जो जनसंख्या है बारह करोड़ चौरासी लाख है। कनाडा में तीन करोड़ सतासी लाख लोग रहते हैं और क्यूबा की जो जनसंख्या है एक करोड़ से कुछ अधिक है। देखिए यहाँ पर मैंने जो हालिया आंकड़े हैं वो आंकड़े यहाँ पर दिए हैं। अगर आप ये वीडियो दो या तीन साल बाद देखते हैं तो आप लोग गूगल पर विकीपीडिया की मदद से ये आंकड़े अपडेट कर लेना।
संयुक्त राज्य में जनसंख्या का जो औसत घनत्व है लगभग तैंतीस प्रति व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में रहते हैं। मैक्सिको में सत्तावन और क्यूबा में 102 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में रहते हैं। कनाडा की बात करें तो देखिए कनाडा में जनसंख्या का जो घनत्व है काफ़ी ज़्यादा कम कम है, क्योंकि जैसा कि आप लोग जानते हैं कनाडा का जो उत्तरी वाला पार्ट है पूरी तरह से जमा हुआ पार्ट है, जो कुछ जनसंख्या का संकेंद्रण है वो उसके दक्षिणी भाग में इस साइड में है, तो इस वजह से यहाँ पर जनसंख्या का घनत्व जो है काफ़ी ज़्यादा कम है। कनाडा में जनसंख्या का घनत्व जो है चार व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर से भी कम निकल कर आता है, लगभग तीन दशमलव सात के समथिंग वर्तमान में है। तो यहाँ पे रीजन बताया गया है कि कनाडा का नब्बे फीसद भाग आज भी अत्यधिक ठंडी जलवायु के कारण बिल्कुल निर्जन है। इसके जो अधिकतर लोग हैं दक्षिण की उस संकरी पट्टी में रहते हैं जहाँ की जलवायु और मिट्टी मानव निवास के लिए अनुकूल है। यानी इस सकरी सी पट्टी में, सकरी सी पट्टी में यहाँ के जो लोग हैं निवास करते हैं। बाद बाकी नब्बे फीसद भाग जो है बर्फ से ढका हुआ है, एकदम निर्जन टाइप है। महाद्वीप के उत्तरी भाग पश्चिमी कॉर्डिलेरा तथा दक्षिण पश्चिमी मरुस्थल में जनसंख्या बहुत विरल है, क्योंकि यहाँ पर जो है उत्तरी वाला भाग जो है पूरा जमा हुआ है, पश्चिमी कॉर्डिलेरा जो है पर्वतीय रीजन है, और दक्षिण पश्चिम मरुस्थल का मतलब क्या है, दक्षिण पश्चिम मरुस्थल इस साइड में पड़ेगा, सोनोरन मोजावे, सोनोरन एरिजोना वाला जो मरुस्थल है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है मरुस्थली पार्ट होने की वजह से यहाँ पर जनसंख्या काफ़ी ज़्यादा विरल है। इसके विपरीत संयुक्त राज्य का जो पूर्वी भाग है, संयुक्त राज्य का ये ये वाला जो रीजन है पूर्वी वाला भाग है, पूर्वी भाग तब मध्यवर्ती निम्न भूमि, मध्यवर्ती का मतलब ये वाला जो पार्ट मध्यवर्ती निम्न भूमि, ये सघन रूप से बसी हुई है, क्योंकि यहाँ की जलवायु और उपजाऊ जो उपजाऊ भूमि है ये कृषि के लिए उपयुक्त है। इसी वजह से जनसंख्या का सर्वाधिक संकेंद्रण जो है वो मध्यवर्ती निम्न भूमि में और पूर्वी भाग में हुआ है। अब यहाँ पर ट्रांसपोर्टेशन की बात करें तो जैसा कि आप लोग जानते हैं उत्तर अमेरिका महाद्वीप टेक्नोलॉजी के मामले में काफ़ी ज़्यादा अग्रणी है। यहाँ के देश भी जो है टेक्नोलॉजी के मामले में उन्होंने काफ़ी ज़्यादा प्रगति की है, तो यहाँ पे परिवहन का अच्छा खासा तंत्र विकसित हुआ है। तो उत्तर अमेरिका का परिवहन तंत्र सुविकसित और आधुनिक है। अधिकांश सड़कें और रेल मार्ग जो हैं पूर्व से पश्चिम दिशा में है, यानी इस साइड से इस साइड में यहाँ पर अधिकांश सड़कें और रेल मार्ग हैं। कनाडा के दक्षिणी भाग तथा संयुक्त राज्य के अधिकांश कई भागों में चौड़ी और समतल सड़कों को फ्री वे या सुपर वे कहते हैं। यहाँ पर चौड़ी चार या छः लाइन वाली जो सड़कें सड़कें होती हैं, चार या छः लेन वाली जो सड़कें होती हैं उनको फ्री वे या सुपर वे कहा जाता है। जैसे हमारे यहाँ नेशनल हाईवे होते हैं उसी तरह से यहाँ पर इन्हें फ्री वे या सुपर वे कहा जाता है। संयुक्त राज्य और कनाडा में कई अंतर महाद्वीपीय रेल मार्ग हैं। अंतर महाद्वीप का मतलब क्या है, जो महाद्वीप के एक भाग से दूसरे भाग तक जाते हों, तो ऐसे यहाँ पर कई रेल मार्ग हैं। उत्तर अमेरिका के पूर्वी आधे भाग में रेल मार्गों का घना जाल है, यानी पूर्वी आधे भाग में यहाँ पर चूंकि यहाँ पे औद्योगिक विकास ज़्यादा हुआ है, इंडस्ट्रियल विकास ज़्यादा हुआ है, तो यहाँ पर पूर्वी आधे भाग में रेल मार्गों का सघन जाल मौजूद है। मिसिसिपी और सेंट लॉरेंस नौ संचालन के योग्य बड़ी नदियां हैं। देखिए मिसिसिपी जो है उत्तर अमेरिका महाद्वीप के दक्षिण में बहती है और गल्फ ऑफ मैक्सिको में अपना जल गिराती है। वहीं सेंट लॉरेंस नदी का उद्गम ऑन्टेरियो झील से होता है और ये जो है ऑन्टेरियो झील से निकलकर आगे जो है अटलांटिक ओशियन में अपना जल गिराती है। देखिए यहाँ पर क्या है, यहाँ पर बड़े माल की जो ढलाई होती है उनके लिए अंत्यस्थलीय जो जलमार्ग है उनका इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि अंत्यस्थलीय जलमार्ग जो है परिवहन के सस्ते साधन उपलब्ध कराते हैं। सेंट लॉरेंस नदी और ग्रेट लेक्स का जलमार्ग संसार का सबसे अधिक व्यस्त अंत्यस्थलीय जलमार्ग है।
पनामा नहर की बात की गई है। पनामा नहर प्रशांत और अटलांटिक महासागरों को मिलाती है। देखिए, जिस समय पनामा नहर नहीं बनी थी उस समय यहाँ पर क्या था, अगर किसी व्यक्ति को पूर्वी साइड से पश्चिमी साइड में सामान भेजना है तो उसे पूरा का पूरा दक्षिण अमेरिका महाद्वीप, देखिए अगर आपके पास ऑक्सफोर्ड एटलस है, अगर आप ग्लोब को देख रहे हैं तो आप ये पाएंगे इसके नीचे दक्षिण अमेरिका महाद्वीप है। तो यहाँ से जो भी पहले जहाज जाते थे वो पूरा दक्षिण अमेरिका महाद्वीप को जाके क्रॉस करते थे, तब यहाँ पर पहुँचते थे। तो उस वजह से उन्हें काफ़ी ज़्यादा लंबी दूरी तय करनी पड़ती थी, काफ़ी ज़्यादा ईंधन खर्च होता था, काफ़ी ज़्यादा समय लगता था। तो समय की बचत करने के लिए, ईंधन की बचत करने के लिए यहाँ पर पनामा देश में, ये वाला जो देश देख रहे हैं मध्य अमेरिका का, यहाँ पर एक कैनाल बनाई गई। ये कैनाल जो है ये अटलांटिक ओशियन को प्रशांत महासागर से जोड़ती है। तो पनामा नहर जो है प्रशांत और अटलांटिक महासागरों को मिलाती है। अब न्यूयॉर्क से सैन फ्रांसिस्को तक पनामा नहर द्वारा यात्रा करने पर जलमार्ग में पहले की अपेक्षा लगभग 12,640 किलोमीटर दूरी की बचत हुई है। देखिए, न्यूयॉर्क जो है अटलांटिक महासागर के तट पर पड़ता है, साइड में पड़ता है, और वहीं जो आपका सैन फ्रांसिस्को है ये प्रशांत महासागर के तट पर पड़ता है। तो इन दोनों के बीच में लगभग 12,640 किलोमीटर की बचत पनामा नहर के बन जाने से हुई है। इसके अलावा यहाँ पर वायुपत्तन का भी अच्छा खासा विकास हुआ है। न्यूयॉर्क का जो जॉन एफ कैनेडी वायुपत्तन है, यहाँ पे कैनेडी वायुपत्तन लिखा हुआ है, न्यूयॉर्क का जो जॉन एफ कैनेडी वायुपत्तन है संसार का सबसे व्यस्त अंतर्राष्ट्रीय वायुपत्तन है। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। आप लोग इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए आज की बस इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद।